Welcome to next exam. आज है 6 सितंबर 2022 और 6 सितंबर 2022 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारी पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगी और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय चैरिटी दिवस कब मनाया गया है? तो अभी 5 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय चैरिटी दिवस मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। आप जानते हैं 5 सितंबर को टीचर्स डे मनाया जाता है। और एक इंपॉर्टेंट फैक्ट याद रखिए, आपने मदर टेरेसा का नाम तो सुना होगा। मदर टेरेसा की पुण्यतिथि भी 5 सितंबर को होती है, इसीलिए हर साल 5 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय चैरिटी दिवस मनाया जाता है। मदर टेरेसा की पुण्यतिथि पर हर साल ये अंतर्राष्ट्रीय चैरिटी दिवस मनाया जाता है। ये दिन स्वयंसेवी और लोक हितैषी कार्यक्रमों के माध्यम से दूसरों की मदद करने के लिए मनाया जाता है। अच्छा, अभी 2 सितंबर को वर्ल्ड कोकोनट डे मनाया गया था। 3 सितंबर को नेशनल स्काई स्क्रैपर डे यानी कि राष्ट्रीय गगनचुंबी इमारत दिवस मनाया गया था। और अंतर्राष्ट्रीय गिद्ध जागरूकता दिवस भी अभी 3 सितंबर को मनाया गया है। तो इस क्वेश्चन से आपको इतनी जानकारी मिलती है। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश में स्वामी विवेकानंद जी की पहली प्रतिमा स्थापित की गई है? तो अभी लैटिन अमेरिका में स्वामी विवेकानंद जी की पहली प्रतिमा स्थापित की गई। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। लैटिन अमेरिका के मैक्सिको में हिंडाल्गो राज्य में स्वायत्त विश्वविद्यालय में हमारे जो लोकसभा स्पीकर हैं ओम बिरला, उन्होंने स्वामी विवेकानंद जी की प्रतिमा का अनावरण किया है। यह है स्वामी विवेकानंद जी की प्रतिमा। ये वहां पे एक ऑटोनोमस यूनिवर्सिटी में स्थापित की गई है।
इसका अनावरण ओम बिरला ने किया है, ये ध्यान रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में बे शेख अली का निधन हुआ है, वे कौन थे? तो बे शेख अली ये एक प्रतिष्ठित इतिहासकार थे और अभी इनका निधन हो गया। तो इस क्वेश्चन का बे ऑप्शन सही है। ये थे एक प्रसिद्ध इतिहासकार और मैंगलोर और गोवा विश्वविद्यालयों के पहले कुलपति प्रोफेसर बे शेख अली, इनका अभी निधन हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस बांग्लादेशी क्रिकेटर ने टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा की है? तो बांग्लादेश के क्रिकेटर हैं मुशफिकुर रहीम, इन्होंने अभी टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा की। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। आप इमेज में देखिए, ये हैं मुशफिकुर रहीम, ये बहुत ही फेमस बैट्समैन और विकेट कीपर हैं। इन्होंने अभी टी ट्वेंटी क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा की है। अब बांग्लादेश की बात है तो ये है मैप में बांग्लादेश। बांग्लादेश की कैपिटल क्या है? ढाका। बांग्लादेश की करेंसी क्या है? टका। बांग्लादेश की प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? शेख हसीना। और बांग्लादेश के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? अब्दुल्ला हामिद। अभी वनडे में 8000 रन बनाने वाले पहले बांग्लादेशी बल्लेबाज बने थे तमीम इकबाल। आपको मैंने वसीफा नाजरीन का नाम बताया था, ये केटू फतेह करने वाली बांग्लादेश की पहली महिला बनी है। बांग्लादेश के ही खिलाड़ी हैं तमीम इकबाल, इन्होंने भी अभी टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की थी। और बांग्लादेश ने मुस्तफिजुर रहमान को भारत में अपना उच्चायुक्त नियुक्त किया है। अब यहाँ पे आप ध्यान देना, बांग्लादेश ने मुस्तफिजुर रहमान को इंडिया में अपना उच्चायुक्त अपॉइंट किया है और इंडिया ने बांग्लादेश में प्रणय कुमार वर्मा को अपना उच्चायुक्त अपॉइंट किया है। दोनों नाम याद कर लीजिए, मुस्तफिजुर रहमान को बांग्लादेश ने इंडिया में अपना उच्चायुक्त अपॉइंट किया और इंडिया ने प्रणय कुमार वर्मा को बांग्लादेश में अपना उच्चायुक्त अपॉइंट किया है। अच्छा, अभी सत्रह में मुंबई अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में बांग्लादेश को कंट्री ऑफ फोकस चुना गया। अच्छा, इंडिया और बांग्लादेश के बीच तीन एक्सप्रेस ट्रेन चल रही हैं, कौन-कौन सी? मिताली एक्सप्रेस, मैत्री एक्सप्रेस और बंधन एक्सप्रेस। ये इंडिया और बांग्लादेश के बीच तीन एक्सप्रेस ट्रेनें अभी चल रही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मलेशियाई शतरंज प्रतियोगिता में अनिष्का बियानी ने कौन सा पदक जीता है? तो धीरू भाई अंबानी स्कूल की छात्रा हैं अनिष्का बियानी, इन्होंने अभी मलेशियाई शतरंज प्रतियोगिता में अंडर सिक्स वर्ग में स्वर्ण पदक जीता है? तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। आप इमेज में देख लीजिए, ये हैं अनिष्का बियानी, ये धीरूभाई अंबानी स्कूल की फर्स्ट क्लास की छात्रा हैं और इन्होंने अंडर सिक्स ओपन वर्ग में ये गोल्ड मेडल जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसे our great national parks documentary में आवाज देने के लिए एमी पुरस्कार मिला है? तो अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति बराक ओबामा को एक डॉक्यूमेंट्री है अवर ग्रेट नेशनल पार्क्स, इसमें अपनी आवाज देने के लिए एमी अवार्ड मिला है। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। ये जो डॉक्यूमेंट्री है ये नेटफ्लिक्स की डॉक्यूमेंट्री है और इसमें बराक ओबामा ने अपनी आवाज दी है और इसी आवाज की वजह से इनको एमी पुरस्कार मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने गिद्धों के संरक्षण के लिए चौदह जिले चिन्हित किए हैं? अभी उत्तर प्रदेश सरकार ने उत्तर प्रदेश में गिद्धों के संरक्षण के लिए चौदह जिलों को चिन्हित किया है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अच्छा, कल भी तो मैंने उत्तर प्रदेश से रिलेटेड एक क्वेश्चन बताया था आपको। जैसे दिल्ली के पास एनसीआर है, नेशनल कैपिटल रीजन, ऐसे ही उत्तर प्रदेश सरकार ने घोषणा की है कि उत्तर प्रदेश की कैपिटल लखनऊ के पास स्टेट कैपिटल रीजन डेवलप किया जाएगा। एनसीआर की तर्ज पर एससीआर डेवलप किया जाएगा। अभी भारत का पहला नाइट सफारी और जैव विविधता पार्क लखनऊ में बनाया जाएगा। उत्तर प्रदेश सरकार ने अवैध शराब और नशीली दवाओं के व्यापार के लिए एंटी नारकोटिक्स फोर्स का गठन किया है। उत्तर प्रदेश सरकार ने पंचामृत योजना शुरू की है। वाराणसी में अखिल भारतीय शिक्षा समागम का उद्घाटन हुआ और एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने उत्तर प्रदेश सरकार के साथ समझौता किया है। ये है मैप में उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश की कैपिटल है लखनऊ और लखनऊ किस नदी के किनारे स्थित है? गोमती नदी के किनारे स्थित है। उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर हैं योगी आदित्यनाथ और उत्तर प्रदेश की गवर्नर कौन है? आनंदीबेन पटेल। अच्छा, उत्तर प्रदेश का राजकीय पशु है बारहसिंगा, राजकीय पक्षी है सारस या क्रौच, राजकीय पुष्प है पलास और राजकीय वृक्ष है अशोक का वृक्ष। उत्तर प्रदेश में दुधवा नेशनल पार्क है, कतरनिया घाट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और पीलीभीत टाइगर रिजर्व है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अहमदाबाद में छत्तीसवें राष्ट्रीय खेलों का गान और शुभंकर किसने लॉन्च किया है? तो हमारे गृह मंत्री अमित शाह ने अभी अहमदाबाद में छत्तीसवें राष्ट्रीय खेलों का गान और शुभंकर लॉन्च किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय जहाज रानी निगम के नए सीएमडी कौन नियुक्त हुए हैं? तो भारतीय जहाज रानी निगम के नए सीएमडी अपॉइंट हुए हैं बीके त्यागी। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अब ये अपॉइंटमेंट है तो मैंने आपको बताया था नागेश सिंह, ये थाईलैंड में भारत के राजदूत अपॉइंट हुए। विक्रम दोराईस्वामी, ये यूके में भारत के उच्चायुक्त बने हैं। और अभी मैंने इसी वीडियो में बताया प्रणय कुमार वर्मा बांग्लादेश में भारत के उच्चायुक्त बने हैं। क्रेडिट सुइस ने सीएफओ के रूप में दीक्षित जोशी को नियुक्त किया। एनआईआई के निदेशक के रूप में देवाशीष मोहंती को नियुक्त किया गया है और सुरक्षा बल के महानिरीक्षक के रूप में प्रवीण छाबड़ा को नियुक्त किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आईएमएफ की नई रिपोर्ट के अनुसार कौन सा देश दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बना है? तो अभी आईएमएफ की एक नई रिपोर्ट आई है। इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग भारत दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अच्छा, दुनिया की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था कौन सी है? अमेरिका। दूसरे नंबर पे है चाइना, तीसरे नंबर पे है जापान, चौथे नंबर पे है जर्मनी और पाँचवें नंबर पे अब अपना देश भारत पहुँच गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में 2022 Dutch Formula One Grand Prix किसने जीती है? तो 2022 Dutch Formula One Grand Prix Max Verstappen ने जीती। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है, ये हैं मैक्स वर्स्टप्पन। अच्छा, फॉर्मूला वन की बात है तो अभी सेबेस्टियन बेटल ने फॉर्मूला वन से संन्यास की घोषणा की। 2022 फ्रेंच ग्रैंड प्रिक्स का खिताब मैक्स वर्स्टप्पन ने जीता। British Formula One Grand Prix Carlos Sainz ने जीती। Formula One 2022 Monaco Grand Prix Sergio Perez ने जीती है और Formula One Emilia Romagna Grand Prix Max Verstappen ने जीती। तो फॉर्मूला वन से रिलेटेड इतने क्वेश्चन अभी आप याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य में घटियाना द्विड़ नामक केकड़े की एक नई प्रजाति खोजी गई है? तो घटियाना द्विड़ नाम की केकड़े की नई प्रजाति कर्नाटक में खोजी गई। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब कर्नाटक, तो ये है मैप में कर्नाटक। कर्नाटक की कैपिटल क्या है? बेंगलोर। कर्नाटक के चीफ मिनिस्टर कौन है? बसवराज बोम्मई। और कर्नाटक के गवर्नर कौन है? थावर चंद्र गहलोत। अभी कर्नाटक सरकार ने कृषि को बढ़ावा देने के लिए ऐसा आउटरीच के साथ समझौता किया है। एसबीआई ने स्टार्टअप के लिए समर्पित पहली शाखा कर्नाटक के बेंगलुरु में खोली है। कर्नाटक सरकार ने खिलाड़ियों को दो प्रतिशत आरक्षण देने की घोषणा की है और गाय को गोद लेने के लिए पुण्य कोटि दत्तू योजना ये अभी कर्नाटक में शुरू हुई है।
स्वामी विवेकानंद युवा शक्ति योजना का शुभारंभ अभी कर्नाटक में हुआ और भारत का अपनी तरह का पहला ब्रेन हेल्थ क्लिनिक कर्नाटक के बेंगलुरु में शुरू हुआ है। अच्छा, कर्नाटक के दो डांस फेमस हैं, एक है यक्षगण और दूसरा है डोलू कुनीता। कर्नाटक में कौन कौन से नेशनल पार्क हैं? बांदीपुर, अंसी, नगरहोल, बनरकट्टा और कुद्रेमुखा नेशनल पार्क, ये कर्नाटक के इंपोर्टेंट नेशनल पार्क हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में when the heart speaks memoirs of cardiologist नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो ये पुस्तक का नाम है when the heart speaks memoirs of cardiologist, इसे उपेंद्र कौल ने लिखा, डॉक्टर उपेंद्र कौल ने इसे लिखा है। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अच्छा, कल ही मैंने आपको बताया है Indian banking in retrospects 75 years of independence, ये पुस्तक लिखी है आशुतोष राराविकर ने। अभी अमित सिन्हा और जय भट्टाचार्य द्वारा लिखित पुस्तक do different the untold Dhoni नामक पुस्तक का विमोचन किया गया। अभी the journey of a nation 75 years of Indian economy, इस पुस्तक को संजय बारू ने लिखा है। तो ये तीन पुस्तक अभी इंपॉर्टेंट हैं, तीनों याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन मंगोलिया और जापान की पाँच दिवसीय यात्रा पर गए हैं? तो हमारे रक्षा मंत्री हैं राजनाथ सिंह, ये अभी मंगोलिया और जापान की पाँच दिवसीय यात्रा पर गए हैं। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पुण्य कोटि दत्तू योजना का ब्रांड एम्बेसडर कैसे नियुक्त किया गया है? अभी इसी वीडियो में मैंने आपको पुण्य कोटि दत्तू योजना के बारे में बताया। गाय को गोद लेने के लिए कर्नाटक में ये पुण्य कोटि दत्तू योजना शुरू हुई है और अब इस योजना का ब्रांड एम्बेसडर कन्नड़ अभिनेता किच्चा सुदीप को अपॉइंट किया गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये हैं कन्नड़ अभिनेता किच्चा सुदीप और इन्हीं को पुण्य कोटि दत्तू योजना का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। इस योजना के बारे में याद रखना, पुण्य कोटि दत्तू योजना ये गौशाला से गायों को गोद लेने के लिए है। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को गाय को गोद लेने के लिए प्रोत्साहित करने के लिए योजना है और इसी का ब्रांड एम्बेसडर अभी किच्चा सुदीप को अपॉइंट किया गया। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में किस राज्य के शिक्षा विभाग ने एक गवर्नेंस पोर्टल समर्थ शुरू किया है? तो अभी उत्तराखंड के शिक्षा विभाग ने ए गवर्नेंस पोर्टल समर्थ शुरू किया, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज़्यादा से ज़्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीज़ें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते।
अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, किसानों के कल्याण के लिए रूरल बैकयार्ड पिगरी योजना किस राज्य सरकार ने शुरू की है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पर Indresh आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज की इस वीडियो का टारगेट है चालीस हज़ार लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.